हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि सब कुछ अच्छा होगा। गुड इवनिंग एंड भारतीय cricket टीम के तमाम प्लेयर्स इस समय लगातार अभ्यास कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं भाई, क्योंकि 10 टेस्ट मैचेस हमें बैक टू बैक खेलने हैं और इसमें से 5 टेस्ट मैच तो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ में है। लेकिन MOHAMMED SHAMI जो कि इस समय अपने आप को ठीक कर रहे हैं और पूरी तरीके से देखा जाए तो एनसीए में मेहनत करते हुए नजर आ रहे हैं, उनकी भी वापसी होनी है टेस्ट श्रृंखला में। बांग्लादेश के खिलाफ में तो नहीं है, लेकिन खबर आ रही है कि न्यूजीलैंड के खिलाफ में MOHAMMED SHAMI ज़रूर खेलते हुए नजर आएंगे। यानी कि जसप्रीत बुमराह, सिराज, देन आप देखें तो शमी आपके पास में हो जाएंगे। आकाशदीप की बात कर ली जाए, वो भी बड़े टैलेंटेड गेंदबाज हैं। आपके पास में यश दयाल जैसे गेंदबाज हैं। बैकअप के तौर पर मुकेश कुमार हैं, इसके अलावा आपके पास में हर्षित राणा हैं। तो गेंदबाजी लाइनअप काफ़ी मजबूत नजर आ रही है टीम इंडिया की। लेकिन एक इवेंट में पहुंचे थे MOHAMMED SHAMI, खुली चुनौती, धमकी कहा जाए तो यह भी चलेगा, ऑस्ट्रेलियाई टीम को दे दी है शमी ने और काफी बड़ी बात कही है बॉर्डर गावस्कर टूर्नामेंट को लेकर के। और कहना भी चाहिए क्योंकि ऑस्ट्रेलिया को आप अगर उन्हीं की भाषा में नहीं समझाएंगे तो फिर उनको चीजें समझ में नहीं आती है। आपने कई बार देखा होगा कि ऑस्ट्रेलिया के एक्स क्रिकेटर्स भारतीय टीम के खिलाड़ियों के बारे में टूर्नामेंट शुरू होने से पहले बहुत कुछ बोल जाते हैं कि ये सोशल मीडिया स्टार हैं, इनके बस की बात नहीं है, ये है वो है। लेकिन शमी ने दो टुक जवाब दिया है ऑस्ट्रेलियाई टीम को और एक तरीके से खुली चुनौती भी दे दी है। उन्होंने क्लियर कट ये मैसेज दिया कि भाई हमने दो दफा ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में जाकर के फोड़ा है, ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में जाकर के हमने लगातार दोनों सीरीज में हराया है, चाहे वो 2000 आपका 18 हो या 2020-21 की हम बात कर लें, दोनों दफा भारतीय टीम ने ऑस्ट्रेलिया को हराया ऑस्ट्रेलिया में। और अब शमी का कहना है कि भाई ऑस्ट्रेलिया इसके लिए तैयार नहीं थी, ऑस्ट्रेलिया ने हमें हल्के में ले लिया, उनको लगा कि बस ठीक है, जैसे पाकिस्तान को धो देते हैं, जैसे बाकी टीमें आती है ऑस्ट्रेलिया और धुलवा करके चली जाती है, बुरी तरीके से पिटवा करके चली जाती है, वैसे ही हिंदुस्तान के साथ में होगा। लेकिन यहां पर कहानी पलट गई। पहले रोहित, पहले विराट कोहली की कप्तानी में हमने ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में धोया, बाद में विराट कोहली एक ही टेस्ट मैच में उन्होंने कप्तानी की थी एडिलेड में, बाकी तो अजिंक्य रहाणे ने कप्तानी की थी, तो इसीलिए 2020 को हम अजिंक्य रहाणे के बारे में कह सकते हैं। उनके कप्तानी में भी हमने ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में धोया, वो भी तब जब एडिलेड टेस्ट मैच हम हार गए थे, 36 रन पर हमारी पूरी टीम ऑल आउट हो गई थी। पड़ोसी मुल्क के तमाम जो cricket एक्सपर्ट हैं, चाहे वो शोएब अख्तर हों, चाहे वो बड़े बड़े एक्सपर्ट्स उनके, उन्होंने कहा था कि भारतीय टीम ने नाक कटवा दी और उसके बाद भारतीय टीम ने श्रृंखला जीता। वही गावा का घमंड तोड़ा था ऋषभ पंत ने और वही मेलबर्न पे सेंचुरी लगाई थी हमारे तगड़े बल्लेबाज अजिंक्य रहाणे ने। तो शमी ने साफ तौर पर यह बयान दिया है कि भाई हमने दो दफा हराया है ऑस्ट्रेलिया को और तीसरी दफा भी हम हरा सकते हैं, चिंता हमें नहीं करनी है, चिंता ऑस्ट्रेलिया को करनी चाहिए। यह MOHAMMED SHAMI का बयान आया है। उन्होंने क्लियर कट मैसेज दे दिया पैट कमिंस को और उनकी टीम को कि हमें नहीं चिंता करनी है, हम तो ये तो आपको दो दफा हरा दिया, हम तो दो बार गए ऑस्ट्रेलिया, दोनों दफा आपको हमने फोड़ा है अच्छी तरीके से आप ही के घर में घुस करके। अब चिंता करने की बारी आपकी है, आप देखो कि कैसे आप भारतीय टीम के सामने में अपने आप को तैयार करोगे, आप देखो कि कैसे आप भारतीय टीम के तगड़ी गेंदबाजी लाइनअप, तगड़ी बल्लेबाजी लाइनअप के खिलाफ में आप किस रणनीति के साथ में उतरोगे। चिंता आपको करनी है, हमें नहीं करनी है। तो MOHAMMED SHAMI ने एक तरीके से क्लियर कट मैसेज दे दिया है एंड ऑस्ट्रेलियाई टीम को भी समझ में आ गया होगा कि ये कोई ऐसा नहीं है कि चलो ठीक है ये बातों की बात हो रही है, यानी कि बातों पर ही मैच खेला जा रहा है। भारतीय टीम ने करके भी दिखाया है। तो शमी की चेतावनी ऑस्ट्रेलियाई टीम लिटरली सीरियसली लेगी और मुझे तो पूरा यकीन है कि जब हम ऑस्ट्रेलिया जाएंगे तो हम ऑस्ट्रेलिया को उनके घर में तीसरी दफा भी हराने जा रहे हैं रोहित शर्मा की कप्तानी में। ये मेरा वादा है। आप लोगों को क्या लगता है आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल को भी Subscribe कर लीजिएगा। वीडियो को अगर आपने अब तक लाइक नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा दोस्तों।